नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रोहित। इस वीडियो में हम लोग ncert class 6 science के चैप्टर नंबर 1 को डिस्कस करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहले देखिए, food where does it come from, food हमें कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है इसके बारे में पढ़ेंगे। देखिए इस वीडियो में मैं आपको मेन मेन टॉपिक के बारे में पढ़ाऊँगा, क्योंकि अगर सारा डिस्कशन हम लोग करेंगे एक एक लाइन तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अब जैसे इसमें फर्स्ट पैराग्राफ में दिया गया है कि what did you eat at home today, आपने क्या आज खाया, आपने फ्रेंड ने क्या खाया, कल क्या खाया था आपने फ्रेंड ने, इसी के बारे में बताया गया। तो हम इस तरह का टॉपिक डिस्कस नहीं करेंगे, जो मेन टॉपिक है उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए अब शुरू करते हैं। अब जैसे पहला इसमें पॉइंट दिया गया है, इंग्रेडिएंट्स क्या होता है। इंग्रेडिएंट्स जैसे लिखा हुआ है, we take raw rice and boil it in water. हम जब चावल को लेते हैं और उसको पानी में डालकर उबाल लेते हैं तो पानी और जो है राइस है हमारा इंग्रेडिएंट है, इसको जो चावल पका हुआ खाना बनाने में। अब जैसे रोटी बनाने में दो इंग्रेडिएंट क्या यूज़ होते हैं, पहले आटा यूज़ होता है और पानी गूँथने के लिए, तो इंग्रेडिएंट्स दो हो गए हैं। और जैसे सब्जी में, जैसे इसमें लिखा हुआ है, some food item made with many ingredient to prepare vegetable. Veg कढ़ी बनाने के लिए हमको काफ़ी कुछ चाहिए होता है, इंग्रेडिएंट उसमें ज़्यादा लगते हैं, जैसे वेजिटेबल, साल्ट, प्राइस। इंग्रेडिएंट में आप ये कह सकते हैं कि किसी सामान को बनाने में कौन-कौन सी चीज़ें लग रही हैं, उसको इंग्रेडिएंट कह सकते हो। जैसे आटा, रोटी बनाने के लिए हमें क्या-क्या लगता है, आटा और पानी लगता है। इस तरह, इसी तरह सब्जी बनाने में क्या लगता है, सब्जी लगती है, नमक लगता है, मसाला लगता है, यही इसमें दिया गया है। अब यहाँ पे एक्टिविटी एक में देखिए कि अपने फ्रेंड का नाम लिखना है, उसके बाद इसमें उसने क्या खाया है दिन में वो लिखना है। ये आप लोग परफॉर्म करके दिखाओगे मुझे। दूसरे एक्टिविटी में दिखाया गया है कि इंग्रेडिएंट्स डिफरेंट फूड आइटम दी गई हैं और इंग्रेडिएंट्स क्या हैं। जैसे रोटी चपाती बनाने के लिए आटा और वाटर इस्तेमाल हुआ है। दाल बनाने के लिए पल्सेस चाहिए, वाटर, साल्ट, ऑयल, घी, स्पाइसेस, मसाले चाहिए।
फूड मटेरियल एंड सोर्सेज, इसका मतलब हुआ कि जो खाने की वस्तुएं हैं वो हमें कहाँ से, कौन सा सोर्स है जो हमें मिलता है। मेन जो है वो हमारा खाने का मटेरियल प्लांट से और एनिमल से मिलता है। प्लांट से हमें जैसे इसमें लिखा गया है कि प्लांट से हम खाने का जितना लगभग आइटम रहता है सभी मिलता है, और कुछ जैसे मिल्क, एग, मीट, ये हमें एनिमल से मिलता है। तो यही इसमें फिगर में दिखाया गया है। अब यहाँ पे फिर ये एक बार दिखाया गया है कि फूड आइटम कौन सा है, इंग्रेडिएंट्स इसके, जैसे इडली बनाने के लिए राइस, उड़द की दाल, साल्ट और वाटर है। ये हमें सोर्स इसका क्या है, ये हमें प्लांट से मिलता है। चिकन कढ़ी, चिकन करी बनाने के लिए चिकन, स्पाइसेस, ऑयल, घी, ये इसका सोर्स क्या है, एनिमल है। ऑयल जो है ये प्लांट और एनिमल दोनों से मिलता है। इसी प्रकार ये टैबुलेट किया गया है। इस फिगर में दिखाया गया है कि कैसे फसलें हमारी लगती हैं और दूसरे में इसी को ट्रांसपोर्टेशन का दिखाया गया है कि ढोया जा रहा है। चलिए अब ये मेन देखते हैं। अब इसमें इस फिगर में देखिए plant parts and animal product as food. Plant के जो पार्ट हैं हमारे खाने के लिए और जो एनिमल के प्रोडक्ट हैं वो कौन-कौन से होते हैं इसमें हम देखेंगे। जैसे इसमें फिगर में दिखाया गया है शूट सिस्टम, दूसरा है रूट सिस्टम। इसमें रूट और शूट में अंतर ये है कि ज़मीन से ऊपर का जितना हिस्सा रहेगा वो शूट सिस्टम है, जो नीचे का ज़मीन के रहेगा वो रूट सिस्टम है। अब इसमें फ्लावर भी हमारे खाने लायक है, फ्रूट भी, सभी प्लांट का जो कुछ ना कुछ ऐसा पौधा रहता है हम लगभग ऊपर का और नीचे का जड़ जड़ फूल भी खाते हैं, फ्रूट भी खाते हैं, स्टेम भी खाते हैं, लीफ भी, नोड, ये ये सब लगभग हम लोग खाते हैं, जो फ्लावर, फ्रूट, स्टेम, लीफ और रूट भी। जैसे गाजर, गाजर जो है उसकी हम लोग जड़ें खाते हैं, पालक का पत्ता खाते हैं, कद्दू जो रहता है पंपकिन, उसका हम लोग फल खाते हैं। इस तरह अलग-अलग पौधे रहते हैं, हम उनका अलग-अलग इस्तेमाल करते हैं खाने के लिए। जैसे इसमें लिखा हुआ है कि बहुत से we eat many leafy vegetable, हम बहुत से पत्ते खाते हैं, और sometime root, sometime stem, even flower, pumpkin eaten, ये हमारा यही सब बताया गया है जो मैंने आपको बताया है। अब इसमें देखिए मेन जो है एडिबल, एडिबल का मतलब होता है जो हमारे खाने लायक पार्ट होता है, जो जिसको हम खा सकते हैं।
एडिबल, इसी के बारे में बताया गया है इसमें। इसमें देखिए plant part as a food, brinjal कढ़ी में ये हमारा फूड आइटम है, ब्रिंजल लगेगा, इंग्रेडिएंट, चिल्ली और ये सरसों का तेल, सोयाबीन, ये सब लगेगा। और ये कौन सा पार्ट है उसका वो दिखाया गया है कि प्लांट कौन सा पार्ट हम लोग खा रहे हैं। ब्रिंजल जैसे फ्रूट है, चिल्ली ये भी फ्रूट है, ऑयल जो है ये सीड है हमारा, इस, इसको खा रहे हैं हम। अब यहाँ पे ये फिगर बहुत अच्छा है, इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। Do not try to taste unknown plant around you, see if they are edible, some plant could be poisonous. हमें इसमें बताया गया है कि हमको अननोन प्लांट को नहीं खाना है क्योंकि वो जहरीला भी हो सकता है। ये आप लोग ध्यान दीजिएगा, बिना पूछे किसी बड़े से आप लोग बिना अननोन कोई प्लांट मत खाना बाहर से, वो ख़तरनाक हो सकता है हमारे सेहत के लिए। अब चलिए इसमें देखते हैं और क्या है। अब देखिए एक्टिविटी में पाँच में इसमें दिखाया गया है कि मूंग की दाल और चने को जो है यहाँ पे जो चना है इसको एक दिन इसमें लिखा लिखा गया है कि एक दिन आप लोग भिगा दीजिए और पानी फेंक दीजिए और किसी वेट क्लॉथ में नेक्स्ट डे आप उसी में डाल के रख दीजिए, तो वहाँ पे आपको ये अंकुरित दाल, दाल या चना मिलेगा। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है स्प्राउट क्या है, ये जो है इसके बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, जो अंकुरित दाल को क्या या चना को स्प्राउटेड कहते हैं। यही इसमें दिखाया गया। जैसे हम लोग देखा होगा हम लोगों ने भी कि चना को है रात भर भिगा दिया जाता है, उसके बाद सुबह उसको छान के किसी कपड़े में रख दो तो अगले दिन वो अंकुरित हो जाता है, वाइट वाइट सा निकल आता है, उसको अंकुरित कहते हैं। ये आशा करता हूँ ये स्प्राउटेड समझ में आ गया होगा। अब इसमें देखिए कि नेक्टार क्या होता है, ये मेन पॉइंट है, ये जो लिखा हुआ है नेक्टार, ये है नेक्टार। अब नेक्टार क्या है ये देखिए, देखिए नेक्टार क्या होता है कि जो इसमें लिखा भी है स्वीट जूस, जो मधुमक्खियां हैं वो सारा दिन मतलब बारह, बारह से बारह महीने तो फल रहता नहीं है उसमें रस, तो इसलिए वो क्या करती हैं, जो मीठा रस रहता है जब सीजन आती है तो निकाल के अपना एक छत्ते में जमा करती रहती हैं, उसी को वो सारा साल पीती हैं। और हम लोग उसको मधुमक्खी पालन जो करते हैं वो लोग मक्खी को उड़ाकर उसके बाद हम उसका शहद निकाल, चलिए वो अलग प्रोसेस है, वो लोग आपसे आप सभी लोग जानते होंगे, फिर वो शहद निकाल लिया जाता है। यही इस सब में बार इस इन सब के बारे में बताया गया। आगे लिखा हुआ है What do animal eat, animal जो इसमें बताया गया है कि एनिमल क्या क्या खाते हैं, जैसे, जैसे इसमें दिखाया गया है गिलहरी क्या क्या खाती है, जो भी मिलता है इसको ये खा लेती है। जैसे इसमें काफ़ी कुछ दिखाया गया है। और कि लिजार्ड क्या खाते हैं, अलग-अलग जानवरों के बारे में अलग-अलग, जैसे कुत्ता क्या खाता है, बिल्ली क्या खाती है, इसके बारे में सब बताया गया है। अब जो इसमें मेन पॉइंट है वो देखिए, हार्बीवोर्स, कार्बीवोर्स, ओमनीवोर्स। हार्बीवोर्स वो होते हैं जो सिर्फ प्लांट खाते हैं या हरे हरे पत्ते या पौधे खाते हैं, उनको हार्बीवोर्स कहते हैं। कार्निवोर्स उनको कहते हैं जो मांस खाते हैं, जैसे शेर और चीता। हार्बीवोर का उदाहरण है जैसे हिरण, ये गाय, ये सब हार्बीवोर्स हैं। कार्निवोर्स वो हैं जो मांस खाते हैं दूसरों का। कार्निवोर्स जैसे चीता, शेर, ये सब मांस खाते हैं। ओमनु-, ओमनीवोर्स वो होते हैं जो तीनों दोनों को खाते हैं, पौधा भी खाते हैं और एनिमल को भी खाते हैं। अब देखिए एक्टिविटी 6 में दी हुई है, नेम ऑफ एनिमल, ये क्या खाती है। आगे लिखा हुआ है कि फूड द एनिमल ईट, जैसे बफेलो है, ग्रास, ऑयल केक, ये सब खाती है, ग्रेन्स। इसी तरह ये लिस्ट दी हुई है, आप इस लोग, आप लोग इसको पूरा लिस्ट फिलअप करके दिखाइएगा। अब इसमें दिया गया है कि हार्बीवोर्स कौन-कौन से हैं, कार्निवोर्स, ओमनीवोर्स। आप लोग इसको टैबुलेटेड जो फॉर्म है इसको फिलअप करके दिखाइएगा। अब इसमें ये देखो पहेली, want to know where you would place human being. हम इसमें अब चलिए आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, चलिए बता ही देता हूँ कि जो हम ह्यूमन हैं वो किसमें आते हैं, हार्बीवोर में, कार्निवोर में या ओमनीवोर्स में। ओमनीवोर में हम लोग आते हैं ना, एनिमल भी खा खाते हैं, मांस भी कई लोग, और प-, प्लांट पौधे से बना हुआ प्रोडक्ट भी खाते हैं। चलिए ठीक है, आगे देखते हैं, ये आप लोग करिएगा घर से। आगे ये लेसन लगभग फिनिश हो गया है। देखिए अब ये कीवर्ड है, इंडिग्रेंट क्या होता है। इंडिग्रेंट मैंने बताया था कि जैसे रोटी बनाने के लिए क्या क्या ज़रूरत पड़ती है, आटा और पानी, ये इसका इंडिग्रेंट, दो इंडिग्रेंट हैं। दाल बनाने के लिए क्या ज़रूरत पड़ती है, दाल चाहिए, नमक चाहिए, मसाला चाहिए, इसके और तीन चार इंडिग्रेंट हो गए हैं ज़्यादा। एडिबल क्या है, जो खाने लायक जो चीज़ है उसको एडिबल कहते हैं। नेक्टार क्या होता है, नेक्टार होता है कि जो फूलों में मीठा रस रहता है, जिसको मधुमक्खी चूस के अपने छत्ते में लेके जाती है, वो नेक्टार होता है। स्प्राउटेड सीड क्या है, स्प्राउटेड सीड होता है जो अंकुरित दाल या चना रहता है, जो वाइट वाइट निकल आता है एक दिन मतलब जो एक दिन भिगा के रखा दूसरे दिन उसको कपड़ा में रखो तो दूसरे दिन वो अंकुरित हो जाता है, उसको स्प्राउटेड सीड कहेंगे। आगे है हार्बीवोर्स। हार हार्बीवोर्स वो होता है जो प्लांट सिर्फ खाता है। कार्निवोर्स वो होते हैं जो मांस खाते हैं। ओमनीवोर्स वो होते हैं जो मांस और प्लांट दोनों खाते हैं। अब समरी में देखिए क्या है। There there is a lot of verification variation in the food eaten in different region of India. इस समरी में बताया गया है पहले पॉइंट में कि इंडिया के बहुत से रीजन हैं, वहाँ पे अलग अलग खाना खाया जाता है। जैसे नॉर्थ की तरफ दाल चावल ये सब ज़्यादा चलता है और south southern side south side की जो स्टेट है वहाँ पे इडली डोसा या फ़िश करी ये सब ज़्यादा खाया जाता है। तो यही बताया गया है कि हर एक जगह का जो खाना है वो डिफरेंट रहता है। Main source of our food are plant. हमारा जो मुख्य साधन है खाने का वो प्लांट और एनिमल हैं। Animal which eat only plant are called herbivore. यही बताया गया है कि हार्बीवोर हैं जो प्लांट को सिर्फ खाते हैं। दूसरे में दिखाया गया animal which eat only animal, animal को जो खाते हैं वो कार्निवोर्स हैं, जो दोनों खाते हैं वो ओमनीवोर्स हैं, जैसे हम लोग। अब एक्सरसाइज देखिए। Do you find all find that all living beings need same kind of food. इसमें बताया गया है कि आप लोगों ने कहीं देखा है कि एक आदमी रोज़ ही एक चीज़ खाता हो? नहीं, ऐसा नहीं होता कभी भी। इसका आंसर नो है। यहाँ पे कहीं कोई नहीं मिलेगा जो एक ही चीज़ खाता हो। आगे इसमें दूसरा क्वेश्चन है, name five plant and their parts that we eat. पौधों का पार्ट्स हमको लिखना है जो हम लोग खाते हैं। आगे ये मैच द कॉलम है, जैसे पहला है मिल्क जो है, मिल्क कर्ड पनीर, ये क्या है? आर एनिमल प्रोडक्ट है, इसमें आ जाएगा पहला, ये पहला है इसमें, ये पहला का है। और दूसरा है स्पाइनक, स्पाइनक देखिए ये पहला है, पहले का क्या है, ये लास्ट वाला है आर एनिमल। स्पाइनक जो है, कॉलीफ्लावर कैरेट, ये क्या है, आर वेजिटेबल, ये इसका है। और lion and tiger eat other animal, दूसरों को खाते हैं। हार्बीवोर्स ईट प्लांट ओनली। आशा करता हूँ ये समझ में आ गया होगा कि कौन सा किसके साथ है। नहीं आया तो कमेंट में बस पूछ लीजिएगा, फिर से बता दूंगा। अब फिल इन द ब्लैंक्स है, ये तो इजी है। टाइगर इसे क्या है, वो कार्निवोर्स है। Deer eats only plant product and so is called हर्बीवोर्स इसको कहते हैं क्योंकि ये अकेली घास और प्लांट खाता है। पैरट ईट्स ओनली प्लांट खाता है ये। इसमें हम खाने पीने के लिए milk, the milk that we drink which comes from cow buffalo goat is an animal. ये, ये जंतु हैं जो हम हमें दूध देते हैं। We get sugar from sugar cane से। आगे देखिए, ये क्वेश्चन बहुत हैं, इसको आप लोग मुझे बताइएगा। दो question, where does everyone around you get enough food to eat, if not why. क्या आपने कहीं आस पड़ोस में देखा है कि हर एक आदमी सही से खाने के लिए उसको मिलता है कि नहीं? ये इसमें लिखना है। अगर नहीं मिलता है तो क्यों? कि आस पड़ोस में आप लोग देखिएगा कि उसको खाने के लिए भरपूर साधन हैं, अगर नहीं है तो क्यों? दूसरा क्वेश्चन है, what are the way way we can think of to avoid wastage of food. हम लोग कैसे सोच सकते हैं कि हमारा खाना बर्बाद ना हो। आशा करता हूँ ये लेक्चर आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा। इंटरेस्टिंग लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।